Hello friends, welcome back to again of my YouTube channel Seekh Kar Sikhate Raho. मैं आपके साथ हूँ बरखा। सो आज की वीडियो में हम 3rd semester history sec जो हमारा सब्जेक्ट आ जाता है आर्कियोलॉजिकल सर्वे, उसको थोड़ा सा रिवाइज करेंगे। तो मेरे पास ये मेरा असाइनमेंट था मेरे कॉलेज का। तो यहाँ पे इस असाइनमेंट का जो टॉपिक है वो है धरोहर, कि भाई जो हेरिटेज होती है, धरोहर होती है, वो उसका मतलब क्या है, मतलब पूरा ये 10 नंबर का असाइनमेंट था, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे इंट्रो बताया कि धरोहर का मतलब क्या है और भारतीय धरोहर जो आ, मतलब जो इमारतें होती हैं, जो आर्किटेक्चर होता है, जो स्थापत्य कला होती है भारत से रिलेटेड, मतलब इन इंडिया के अंदर, उसमें सारा के अंदर मतलब हम हेरिटेज देख सकते हैं कि लाल किला हो गया या फिर जो भी इमारतें हो गई। नॉर्मली देखा जाए तो अगर हम इसको बोलें थोड़ा शुद्ध हिंदी में तो ऐतिहासिक इमारतें को हम धरोहर बता सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही लिखा है कि क्या है धरोहर, मतलब इसमें थोड़ा डिफाइन करके आप देख सकते हैं कि धरोहर बीते हुए समय की एक वास्तविकता होती है, किसी समुदाय की संपत्ति होती है तथा एक संपन्न विरासत होती है जो हमारी पहचान व सहभागिता को दर्शाती है। इस तरह सांस्कृतिक विरासत को कुछ निश्चित अमूर्त मूल्यों और जीवन इतिहास मान्यताओं के बीच एक निरंतर परंपराओं की सहायता के रूप में समझा जा सकता है, ठीक है। वही अगर हम बात करें जो विरा जो विरासत है, वही जो हेरिटेज है, उसको हम धरोहर मान सकते हैं, ठीक है। ये टर्म दे रखी है कि धरोहर, हेरिटेज, विरासत और जो भी सारी हमारी चीज़ों, मतलब हमको जो सांस्कृतिक विरासत होती है हम इससे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे माने, यहाँ पे लिखा है जैसे भारत महान देश की विरासत अत्यंत महत्वाकांक्षापूर्ण तथा आकर्षण रूप में समझने या फिर सामने आती है तथा यह हड़प्पा सभ्यता में ही प्रारंभ है से ही दिखाई देती है। वर्तमान में विरासत के कुछ उदाहरण अगर हम एग्जाम्पल देखें या फिर हम जो सारे हमारे पास जो उदाहरण हैं जीते जागते, फॉर एग्जाम्पल बौद्ध विहार, कुतुब मीनार, ताजमहल आगरा, जिस जो जो की जो सेवन जो वंडर है, मतलब जो ताजमहल, मतलब इन द सेंस हम जो सातवें अजूबे के रूप में देख सकते हैं, सांची का स्तूप और ताजमहल होटल वॉट एवर, ठीक है। ताजमहल अगर होटल की बात करें तो ये एक इंडो सारासनिक सैनिक एंड आई थिंक ये सारा वो है जो मॉडर्न इंडिया में अगर आप पढ़ेंगे, जैसे कि ब्रिटिशर्स आए थे तो उन्होंने भी अपने आर्किटेक्चर या अपना जो जो भी एक संरचना होती है इमारतें बनाने की, कल्चरल होता है, शैलियाँ होती है बहुत सारा, ठीक है। तो उसमें उन्होंने ये करा। अगर हम बात करें बिहार, बौद्ध बिहार की, तो वो fifteen five century sorry five century जो बौद्ध और जो जैन धर्म का उद्भव हो रहा तब का है पूरा टाइम पीरियड। कुतुब मीनार की अगर हम बात करें तो वो medieval india, ठीक है। बौद्ध विहार, सांची का स्तूप की तरह जाएगा हमारा एंशिएंट इंडिया, यानी जो प्राचीन भारत है, ठीक है, प्राचीन भारत का जो इतिहास है उसके अंदर ये आ जाएगा। कुतुब मीनार, ताजमहल की बात करें तो medieval india की बात है, और ताजमहल होटल की बात करें जो कि इंडो सारासनिक शैली पर निर्मित है, ये है जो हमारा जो कनोनिकल यानी जो ब्रिटिश आर्किटेक्चर से रिलेटेड है, ठीक है।
उसके बाद हम आगे चलें तो यहाँ पे लिखा है हमारा नेक्स्ट पॉइंट, निर्मित विरासत। निर्मित विरासत क्या होती है आप लोग खुद देख सकते हैं। किसी निर्मित विरासत के लक्षण तथा उस विरासत स्थल के गुण अथवा महत्व के स्तर को इन मानदंडों पर रखा जाता है या परखा जाता है, उसको क्या बोलते हैं? निर्मित विरासत। फॉर एग्जाम्पल, किसी देश के इतिहास के महत्वपूर्ण दुर्लभ प्रतिनिधि पक्ष को दर्शाना इमारत के थ्रू, या फिर किसी स्थान की आरंभिक बनावटों को काल साक्ष्य दर्शाना। वही सिंपल उदाहरण आ जाएँगे, सिंपल एग्जाम्पल आ जाएँगे। जो कुतुब मीनार है वो एक History को दर्शाता है, या फिर जो भी बुद्ध विहार या ताजमहल होटल है वो स्पेसिफिक किसी टेन्योर यानी जो काल है, जो टाइम पीरियड है, उसको हमको डिफाइन करता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें, अब ये सारे पॉइंट खुद आप देख सकते हैं। उसके बाद है हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक, सांस्कृतिक विरासत के मूल्य हैं। जो सांस्कृतिक विरासत है, जो एकदम संस्कृति से उद्भव हुई है, उसके क्या वैल्यू है, ठीक है, उसमें ये सारा पॉइंट लिखा है। जैसे सामाजिक, परंपरागत, आर्थिक, राजनीतिक, राष्ट्रीय व अन्य भावनाएँ भी मौजूद होती हैं। यानी किसी भी इमारत से उसकी सामाजिक परंपरा जुड़ी होगी, आर्थिक, आर्थिक कैसे, because present में जो टूरिज्म है, जो पर्यटन है, जो पर्यटक है, उसको बढ़ावा मिलता है इसी चीज़ से, ठीक है। तो इन द सेंस जो राजनीतिकली, पॉलिटिकली भी वो इम्पोर्टेंट हो जाता है, राष्ट्रीय मतलब नेशनली भी वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। जो जो भी इमारत है वो ऐतिहासिक घटना, व्यक्तिगत गतिविधि से जुड़ा प्रमुख स्थल है। अगर हम बात करें बुद्ध विहार की, तो बुद्ध विहार हम स्तूप के बारे में बात करें तो स्तूप इन द सेंस जो बुद्ध के अवशेषों से मिले हमको प्राप्त होते हैं, उसमें मिट्टी का टीला, टीला इठा मतलब बिठा दिया, उसके ऊपर हमने स्तूप को निर्माण कर दिया, मतलब इन द सेंस मंदिर का निर्माण कर दिया, ठीक है। तो ये एक व्यक्तिगत घटना से जुड़ा है, किसी गतिविधि से जुड़ा है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन कर रखे हैं, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट चलें तो जैसे कि यहाँ पे एक पिक्चर दे रखी है, बोध गया एक मंदिर, कला व स्थापत्य कला आप देख सकते हैं, ठीक है। ये कला का है, मतलब ये नागर शैली का ही एक उदाहरण है हमारे पास। तो यहाँ पे हम इसको डिफाइन कर सकते हैं कला व वास्तुकला। अब हम हमने तो ये तो जाना कि इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है ये ऐतिहासिक इमारतें या हेरिटेज इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। अब इस इम्पोर्टेंस का साथ साथ जो इनका बनावटी संरचना, आर्किटेक्चर है, इनकी बनावट है, वो किस तरीके से इम्पोर्टेंट हो जाती है कि आप खुद देखिए कि इतनी छोटी छोटी बारीक चीज़ों को मतलब इन्फ्लुएंस करना, इतने तरीके से उसको बनाना एक अच्छे तरीके से ढांचे में जो आज भी हमको दिखाई देता है, मतलब वो कभी टूटा नहीं है, वो कभी बिखरा नहीं है, उसके साथ कुछ गलत मतलब इन द सेंस कभी टूटा फूटा नहीं है, वो एकदम अच्छे तरीके से वो बनावट है। तो देख सकते हैं कि मजबूती प्रदान करना, ठीक है। तो ये इन द सेंस कला उसकी वास्तुकला क्या कहती है, जो मतलब जो एकदम संरचना है, जो एकदम आर्किटेक्चर है वो कैसा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं, ये पूरा एक्सप्लेन कर रखा है मैंने। देन यहाँ पे भी आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इन द सेंस अगर कोई भी पेपर आ जाए या फिर आपका असाइनमेंट हो तो आप यहाँ से उसको कॉपी कर सकते हैं, ठीक है, यानी समझ के कॉपी कर सकते हैं मेनली बात, ठीक है। पहले समझिए, उसके विद उसके बाद फिर ऐड कीजिए। उसके बाद है वास्तुकला का क्षेत्र, जो मैंने अपनी आर्किटेक्चर बताया है अभी, उसका क्षेत्र क्या है। तो उसका क्षेत्र अगर हम देखें कि जैसे कि इसका और भी स्पष्टीकरण किया जा सकता है। वास्तुकला ललित कला की वह शाखा है जिसका उद्देश्य औद्योगिकी का सहयोग लेते हुए उपयोगिता दृष्टि से उत्तम भवन निर्माण करना है, जिसके पर्यावरण, सांस्कृतिक, कलात्मक रुचि के लिए अत्यंत प्रिय सौंदर्य भावना के पोषक व आनंद कर एवं आदर्श आदर्शवर्धक होते हैं। इन द सेंस अगर हम बात करें, आप किसी भी अच्छी इमारत को देखते हैं या फिर जो एकदम ऐतिहासिक इमारत है उसको देखते हैं तो एकदम खुद लगता है कि मतलब कितना अच्छे तरीके से इसको स्ट्रक्चर किया गया, कितने अच्छे तरीके से इसको बनाया गया। तो वो ही एक उसका जो एरिया होता है वास्तुकला का वो होता है, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं पूरा इसमें डिटेलिंग लिखी है। अंदर वास्तुकला में हमें बहुत प्रकार की शैलियाँ, शैलियाँ मैंने फिर बात करी। अगर हम बात करें मैंने दो शैलियों की, एंशिएंट इंडियन से दो शैली ही, एंशिएंट इंडिया है प्राचीन भारत, उससे ही दो शैली इंपॉर्टेंस मिली है, मतलब सामने आई है। फर्स्ट हमारा है नागर शैली। नागर शैली की अगर हम बात करें तो वो साउथ इंडिया के जो मंदिर है, ये साउथ इंडिया के जो हमारे आर्किटेक्चर आते हैं, भवन आते हैं, सारी इमारतें आती हैं, उसमें हमको दिखाई देती है। दूसरी शैली है हमारी बेसर शैली। बेसर शैली मेनली हमको जो उत्तर भारत मतलब जो नॉर्थ का पूरा भारत है, हमको वहाँ पे स्टैब्लिश दिखाई देती है, ठीक है। तो वास्तुकला में हमें प्रकार, बहुत प्रकार की शैलियों का प्रयोग होता है, दिखाई देता है, जिसके प्रमुख शैली नागर व बेसर शैली है, ठीक है। तो ये शैलियाँ दोनों इम्पोर्टेंट है। उसके बाद एक यहाँ पर मेरे पास बौद्ध स्थल है, ये हांगकांग में स्थित है। ये पूरा एक बौद्ध स्थल, यहाँ पे बौद्ध की बहुत बड़ी मूर्ति है हांगकांग में। हांगकांग चाइना के थोड़ा नीचे आप देखोगे तो आपको वर्ल्ड के मैप में दिख जाएगा, चाइना के नीचे, ठीक है। देन इसके बाद है भारतीय प्राचीन कालीन विरासतें। अगर हम बात करें, अब थोड़ा स्टार्टिंग से डिटेलिंग है कि भाई जो प्राचीन काल में जो पूरी ऐतिहासिक इमारतें थी वो किस तरीके से थी, ठीक है, इंडिया के अंदर। तो यहाँ पे हमारा है बौद्ध विहार, बौद्ध विहार आ जाएगा, स्थापत्य आ जाएगा। इसमें दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, अमरावती का स्तूप, सारनाथ का स्तूप और सांची का स्तूप, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये एकदम, आप अपने आंसर में भी इसको ऐड कर सकते हो।
उसके बाद फिर मैंने बताया था स्टार्टिंग में कि एंशिएंट इंडिया के बाद आता है medieval india, यानी मध्यकालीन भारत। इसमें आप लोग जो मुगलकालीन विरासतें हैं, जो एकदम मुगल एम्पायर है, उसके बारे में थोड़ा रिलेट कर सकते हैं। थोड़ा क्या पूरा पूरा उसके बारे में रिलेट करोगे। जैसे कि कुतुब मीनार, कुतुब मीनार की अगर हम बात करें तो कुतुब मीनार का निर्माण जो इल्तुतमिश, सॉरी, कुतुबुद्दीन ऐबक हैं, उन्होंने कराया था, गुलाम वंश के पहले शासक। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद इल्तुतमिश ने उसने इसको पूरा कंप्लीट कराया था, ठीक है। उसके बाद मिलती है हमारी बनती है रजिया सुल्तान, ठीक है। तो इन द सेंस उसके बाद ये जो पूरा डायनेस्टी है गुलाम वंश चलता रहता है, उसके बाद एक नया वंश आता है, ठीक है। ताजमहल की बात करें, अगर हम बात करें यहाँ पर लाल बलुआ पत्थरों से बना हुआ कुतुब मीनार की बात हो रही है ये, ठीक है। जो कुतुब मीनार कहाँ, मतलब इसका जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है, लाल बलुआ पत्थर से बनाया गया है, ठीक है। उसके बाद है ताजमहल, ये सातवां अजूबा माना जाता है, हम सबको पता है, और ये संगमरमर के पत्थर से बनाया गया है, ठीक है। डिटेलिंग मैंने खुद ऐड कर रखी है सारा पिक्चर में, आपको पता ही होगा, ये रही पिक्चर इसकी सारी, ठीक है। उसके बाद और अगर हम थोड़ा डिटेलिंग करें तो फतेहपुर सीकरी जो हमारे यूपी में है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद उसके साथ ये है बुलंद दरवाज़ा, ये भी यूपी में है, ये भी इम्पोर्टेंट हेरिटेज है, इमारत है मुग़ल पीरियड की, मतलब जो medieval india है उस टाइम की, ठीक है। उसके बाद हम बात करें औपनिवेशिक कालीन विरासतें, इन द सेंस जो ब्रिटिशर्स के दौरान, यानी जो ब्रिटिशर्स का टाइम था उनके दौरान उन्होंने क्या क्या स्ट्रक्चर, मतलब जो भी स्ट्रक्चर बनाया, क्या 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 करा क्या नहीं करा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास इंडो सारासेनिक शैली आ जाती है, ताजमहल होटल इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे लाल किला इंपॉर्टेंट आ जाता है। उसके बाद है इतना सब कुछ है और दो तीन इसमें और चीज़ें हैं, ठीक है। देन इसके बाद हमारा कंक्लूजन आ जाता है। एक बार कंक्लूजन को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वो कंक्लूजन से क्या होता है आपको पूरी डिटेलिंग समझ में आती है कि जो भी असाइनमेंट है या जो भी क्वेश्चन है उसका निचोड़ क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि अंत हमें ज्ञात होता है कि धरोहर क्या है, वह किस प्रकार की कला व वास्तुकला से संबंधित है। धरोहर देश की पहचान निर्धारित करने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान निभाती है। और इन द सेंस बहुत ईजी वे में मैंने ये कंक्लूजन ऐड कराया था, मैंने खुद बनाया था कंक्लूजन, तो बहुत ईजी वे में आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो होप्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, देन चैनल को सब्सक्राइब देन सपोर्ट करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक के लिए take care, be safe and be healthy.